NCL Northern Call Fields Limited की दुधी चुवा प्रोजेक्ट में पदस असिस्टेंट मैनेजर अभिशेक तरपाथी को रीवा लोकायुक्त की टीम ने 12,000 की घूस लेते रंगे हाथों गिरफतार कर लिया है। इस रिश्वत खोर मैनेजर ने किराई की गाड़ी के बिल भुकतान के लिए रिश्वत की मांग की थी। लोकायुक्त की टीम ने आज अभिशेक तरपाथी को उनके NCL आवास पर गरफतार किया। वहीं लोकायुक्त की कारवाई के बाद NCL की कोईला ख़दान इलाके में हलकम पमचा हुआ है। यह सिकायत करता थे दिनेश कुमार साहु। इन्होंने एसपी लोकायुक्त दाकर साहब के सामने आविदन दिया कि इनकी गाड़ी यहां प्रोजक्त में किराई से लगी हुई थी। उसके दो महिने के किराय भुक्तान के लिए टासी मागी जा रही है। तो इन्होंने आरूपी है अभिशेक तरपाथी यह असिस्टन मेनेजर है एंडम में तो इनके द्वारा बाराजार रुपे की रिस्वंस की मांग की जा रही है। एसपी मोदे ने सिकायत का सत्यापन कराया। सिकायत सत्यापन के दौरान सही पाई गई और उसी तारितम में प्रेप कारवाई की गई जिसमें आरूपी अभिशेक तरपाथी जी को तभी आतों जरप्ता किया लिए। सर मैं बहुत परसान था, मेरी बिल रुकी हुई थी और ये लोग साइन करने के लिए बोल रहते कितना पैसा दोगे तभी साइन किया जाए रहा। इसके साथ मैं अब दो महीने से भटग रहा हूँ सर, मेरी गारी खिचने के कगार में आ घई है, मैं किष्ट नहीं दे पा रहा हूँ। जो कि मेरे पास जो था, मैं अपना गिरभी दख्य किसी तरह मैं अपनी गाडी का खिष्ट दिया हूँ। और यहां जब मैं आता था करीबन मैं पचासों चक्कर लगा चुका हूँ से बिल के लिए लेकिन यह लोग साइन नहीं करते हैं घुमा के हमको वापर भेड़ देते हैं और उपर जहां तक जाते हैं तो बोलते हैं कि उपर तक वैसा लगता है देना पड़ता है इसके लिए जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक मिशलेश हम करते हैं सत्य का अनुवेशा तखल नीज आपके हक्त में आप देख रहे हैं तखल नीज